हेलो फ्रेंड्स, तो भारतीय संविधान के टेस्ट का आज पार्ट 15 है। पार्ट 14 तक कंप्लीट हो चुका है। जो लोग नहीं देखे हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं सभी पार्ट का, वहां से आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग जो भारतीय संविधान में इंपॉर्टेंट संशोधन किए गए हैं और बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उसको कवर करेंगे। टोटल 25 क्वेश्चन है, जितना भी स्कोर आएगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, किस संवैधानिक संशोधन के तहत यह निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्री परिषद यानी केंद्रीय मंत्री परिषद एवं उसके प्रमुख प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार कार्य करेगा? बताइए इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या है। हर क्वेश्चन के लिए 2 सेकंड का टाइम दूंगा, वीडियो को रोककर आंसर टिक करिए, उसके बाद मेरा आंसर सुनिए। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन डी, बयालीसवां संवैधानिक संशोधन 1976। किस संवैधानिक संशोधन के तहत 10 मौलिक कर्तव्यों को अनुच्छेद 51 क के अंतर्गत जोड़ा गया? बताइए। और यह भी कमेंट करके जरूर बताइएगा वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है। स्कोर के साथ साथ यह भी कमेंट करके जरूर बताना। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976। प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए किस प्रधानमंत्री की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी यानी विदेश में हुई थी? बताइए। तो इस तरह के टेक्निक वाले प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, ध्यान में रखिएगा। लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए इनकी मृत्यु उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में हुई थी। कब? 1966 में। अब तक के सबसे अधिक उम्र के भारत के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बताइए। अब तक के सबसे कम उम्र के भारत के प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, 40 वर्ष की उम्र में पीएम बने थे। वहीं बताइए कि सबसे अधिक उम्र के भारत के प्रधानमंत्री कौन है, कौन थे होगा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी, मोरारजी देसाई। 1977 से लेकर उन्नीस तक ये भारत के पीएम थे। 80 वर्ष की आयु में ये पीएम बने थे। नेक्स्ट, प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे जिन्होंने भारतीय संसद में भाषण दिया था? बताइए। डी डी आइजनहॉवर, ये अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने संसद में भाषण दिया था उन्नीस सौ उनसठ में। किस संवैधानिक संशोधन के तहत उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी की जनगणना के आधार पर लोकसभा में प्रतिनिधित्व को पुनः व्यवस्थित किया गया? बताइए किस संवैधानिक संशोधन के तहत?
दूसरा संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बावन। तो ध्यान में रखिए, दूसरा संवैधानिक संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ बावन में। किस संवैधानिक संशोधन के तहत अंतरराज्यीय बिक्री कर के अंतर्गत कुछ वस्तुओं पर केंद्र को कर लगाने का अधिकार दिया गया? बताइए सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, छठा संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छप्पन। अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन के तहत भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। किस संवैधानिक संशोधन के तहत भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया? सही उत्तर है ऑप्शन डी, सातवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छप्पन। तो फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चन जो हैं हमारे MASTER PDF से लिए गए हैं। हमने MASTER PDF तैयार किया है, उसमें भारतीय संविधान, इतिहास और भूगोल के टॉप क्लास के क्वेश्चन कवर किए गए हैं। उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन के तहत दादरा एवं नगर हवेली को भारत में शामिल कर उसे केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया? किस संवैधानिक संशोधन के तहत? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, दसवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ इकसठ। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन के तहत गोवा तथा दमन एंड दीव को भारत में केंद्र शासित प्रदेश के रूप में शामिल किया गया? गोवा अभी राज्य है, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़िए और इसका आंसर बताइए। सही उत्तर है ऑप्शन बी, बारहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बासठ। किस संवैधानिक संशोधन के तहत नागालैंड को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? बताइए। नागालैंड भी पहले केंद्र शासित प्रदेश था, तो किस संवैधानिक संशोधन के तहत इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, तेरहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बासठ। किस संवैधानिक संशोधन के तहत हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, गोवा, दमन एंड दीव तथा पुडुचेरी में विधान पालिका एवं मंत्री परिषद की स्थापना की गई? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए सही उत्तर क्या है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन सी, चौदहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन के तहत पुडुचेरी को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारत में शामिल किया गया? बताइए, किस संवैधानिक संशोधन के तहत पुडुचेरी को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में भारत में शामिल किया गया?
चौदहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस एक ही वर्ष में कई संवैधानिक संशोधन किए गए हैं, इस बात को भी ध्यान में रखना है। किस वर्ष संविधान में पंद्रहवां संशोधन करके हाई कोर्ट के यानी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु यानी रिटायरमेंट एज 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई? बताइए, तो किस वर्ष पंद्रहवां संवैधानिक संशोधन किया गया था? उन्नीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन के तहत शपथ ग्रहण के अंतर्गत मैं भारत की स्वतंत्रता एवं अखंडता को बनाए रखूंगा वाक्य जोड़ा गया? जो शपथ ग्रहण होता है उसमें इस वाक्य को किस संवैधानिक संशोधन के तहत जोड़ा गया? सोलहवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस किस वर्ष संविधान में अठारहवां संशोधन करके पंजाबी भाषी क्षेत्र को पंजाब एवं हिंदी भाषी क्षेत्र को हरियाणा के रूप में गठित किया गया? बताइए। ये सारे क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में अठारहवां संवैधानिक संशोधन किया गया था। 1966 में किस संवैधानिक संशोधन के तहत चुनाव आयोग के अधिकारों में परिवर्तन कर उच्च न्यायालय को चुनाव याचिका सुनने का अधिकार दिया गया? बताइए। सही उत्तर है ऑप्शन ए, उन्नीसवें संवैधानिक संशोधन। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन के तहत असम से अलग करके एक नया राज्य मेघालय बनाया गया? बताइए। तो मेघालय जो है असम से अलग करके बनाया गया था, किस संवैधानिक संशोधन के तहत? बाईसवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ उनहत्तर के तहत। नेक्स्ट, किस संवैधानिक संशोधन के तहत संसद को यह शक्ति दी गई कि वह संविधान के किसी भी भाग में संशोधन कर सकता है? बताइए। पहले यह शक्ति संसद के पास नहीं थी, लेकिन किस संवैधानिक संशोधन के तहत संसद को संविधान के किसी भी भाग में संशोधन करने की शक्ति दी गई? सही उत्तर है ऑप्शन सी, चौबीसवें संवैधानिक संशोधन 1971। किस संवैधानिक संशोधन के तहत राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की रिटायरमेंट एज 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई? बताइए।
इकतालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976 के तहत। किस संवैधानिक संशोधन के तहत लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई? बताइए सही उत्तर क्या है। ध्यान रखिए, लोकसभा में मैक्सिमम सदस्य पाँच सौ बावन हो सकते हैं, लेकिन वर्तमान में सदस्यों की संख्या है 545, लेकिन ये पहले 525 हुआ करती थी। तो बताइए किस संवैधानिक संशोधन के तहत 525 से बढ़ाकर 545 किया गया? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, इकतीसवां संवैधानिक संशोधन 1973। ठीक है, एक चीज और नोट करिए, इसी संशोधन के तहत यानी इकतीसवें संवैधानिक संशोधन 1973 के तहत केंद्र शासित प्रदेशों का लोकसभा में प्रतिनिधित्व 25 से घटाकर 20 कर दिया गया। ठीक है, वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेशों से 13 लोकसभा सदस्य चुनकर संसद में जाते हैं, इस बात को भी ध्यान में रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन के तहत शिक्षा तथा जनसंख्या नियंत्रण विषय को राज्य सूची से समवर्ती सूची के अंतर्गत लाया गया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन 1976। किस संवैधानिक संशोधन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल लागू करने के लिए आंतरिक अशांति के स्थान पर सैन्य विद्रोह का आधार रखा गया? बताइए। पहले संविधान में यह कहा गया था कि आंतरिक अशांति के आधार पर जो है राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया जाएगा, लेकिन किस संवैधानिक संशोधन के तहत आंतरिक अशांति के स्थान पर सैन्य विद्रोह शब्द जो है ये जोड़ा गया, यानी सैन्य विद्रोह होगा तभी राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया जा सकता है। सही उत्तर है ऑप्शन ए, चौवालीसवां संवैधानिक संशोधन 1978। नेक्स्ट, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में कौन सा संवैधानिक संशोधन करके दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी बनाया गया? बताइए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, इकहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किया गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में। आधिकारिक रूप से दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी बनाया गया संवैधानिक रूप से। किस संवैधानिक संशोधन के तहत लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं की अवधि छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष कर दी गई? तो पहले लोकसभा और विधानसभा सदस्यों का कार्यकाल छह वर्षों का होता था, इसे घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया। किस संवैधानिक संशोधन के तहत? सैंतालीसवें संवैधानिक संशोधन 1980 के तहत। तो ये थे भारतीय संविधान के टॉप मोस्ट 25 क्वेश्चन। जितना भी स्कोर आए नीचे कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।